magh mahatmya का तीसरा अध्याय भृगु ऋषि का विद्याधरों को उपदेश। राजा दिलीप ने महर्षि वशिष्ठ से उत्सुकता पूर्वक प्रश्न किया कि हे राजन, एक समय बारह वर्ष तक पृथ्वी पर वर्षा नहीं हुई। चारों ओर त्राहि त्राहि मच गई। धर्म, व्रत, हवन, पूजन सब समाप्त हो गए। भूमंडल फल फूल जल से रहित हो गया। पृथ्वी की ऐसी दुर्दशा देखकर महर्षि भृगु अपने शिष्यों सहित कैलाश पर्वत के मणिकूट नामक शैल शिखर पर चले गए। शैल शिखर के सौंदर्य का वर्णन करते हुए वशिष्ठ जी ने कहा, हे राजन, शैल शिखर की सुंदरता का वर्णन अपरिमित है। इसमें स्वर्ण भंडार, रतन तथा मणियों का अत्यंत भंडार है। नीले रंग का पर्वत तारों भरे आकाश तथा चंद्रमा के प्रकाश में अत्यंत सुशोभित प्रतीत होता है। पर्वत की तराई में अनेक यज्ञ संपन्न होते हैं। गंधर्व आदि नाच तथा गायन करते रहते हैं। उसी पर्वत के निचले भाग में महर्षि भृगु ने शिष्यों सहित निवास प्रारंभ कर दिया। उस सुंदर स्थान का वर्णन करते हुए सूत जी ने कहा, हे राजन, वह वैरागी महात्मा तथा योगी ईश्वर आराधना हवन तप में लीन रहे। स्वर्ग तुल्य वायुमंडल में अनेक पुष्पों की सुगंधि व्याप्त रहती है। अनेक स्थानों पर पर्वतीय झरनों की मधुर कलकल की ध्वनि व्याप्त रहती है। कहीं कहीं मस्त हाथी, कस्तूरी युक्त मृग तथा अनेक मृगों के झुंड दृष्टिगोचर होते हैं। इस पर्वत की ऊंचाई तथा लंबाई व माप के विषय में महर्षि बोले, हे राजन, यह पर्वत छत्तीस योजन ऊंचा है तथा इसकी चौड़ाई दस योजन है। पृथ्वी पर अकाल पड़ने के कारण महर्षि भृगु तथा उनके शिष्यों ने इसी स्थान पर अनंत काल तक वास किया। उनके तप व भागवत भक्ति के कारण वह स्थान अति सुंदर और दिव्य हो गया। वहां फलों तथा पुष्पों का भी बाहुल्य हो गया। तीसरा अध्याय समाप्त। जय श्री कृष्णा।